वैश्न वजन तो तेने रे कैई जे पीड पराई जाने रे पर दुखे उपकार करे तो ए मन अभिमान ना आने रे वैश्न वजन तो तेने रे कैई 1926 साल मा बापू दक्षेन भणी खादी यात्रा करता हा था तामी नाडूनी यात्रा पूरी थाई गया थी आंध्रमा मोटर नो प्रवास चालतो हतो बापूनी मंड़ी चिकाकोल नामना स्थळे आवी पहुची रातना 10 वाग्या हता त्या सारी सारी कांतनारी बहनोंनी कांतन हरी फाई राखवामा आवी हती बापूनी साथे काका साहेब कालेलकर अने मादेव भाई देशाई पना था तेवोई विचारीओं के बापूने आमा हाजर रहाविना छुटको न थी आपने आखा दिवसनी मुसाफरी थी ठाक्या चीए चालो आपने उतारे जहीने आराम करिये आम विचारीने काका साहेब ने मादेव भाई पोताना उतारे पोंची गया बापूनी पथारी करीने तेवोबने सुई गया बापू मोडे थी आवीने सुई गया सवारे चार वागे प्रार्थनाने माटे तेओ बदा उठ्या हाथ मूँ दोईने प्रार्थना शरू करताज बापु ए पूछू राते सूता पहला तमे लोको ए प्रार्थना करी हती ने काका साइबे कईू बापु राते आवे तेरे एटलो थाकी गयो हतो कि पड़े तेवोज उठी गयो प्रार्थनानू याद जना आवियो माधिव भाई एक खयू हूँ पन प्रार्थना करया वगर सूई गयलो परंतु आख मले तेपेला याद आवियो हैले उठी ने पथारी मा बेठा बेठाज प्रार्थना करीली दी अने काकाने न जगाल्या पसी बापु ए पोतानी वाद कहिवा मांडी हूँ कल्लाग दोट कल्लाग हरीफाय मांबेठ हो त्यां थी पांचों आवियो त्यारे एटलो बदो थाकी गयो हतो के हूँ पन प्रार्थना करवानू भूली गयो अने एम ने मुंगी गयो बे एटली वागे आँख हूगडी गयी त्यारे याद आवियों के साजनी पराथना तो करी ना थी याद आवता मने एवो तो आगात लागियो के मारू आखी शरीर कमपवा मंडी पड़ियो परसेवाती रेब जेब थाई गयो उठी ने बेठो थाई गयो घणो पस्तावो करयो जेनी कृपा थी उँँ जीवी रहो छू मारा जीवन नी साधना करू छू ये भगवान ने जू भूली गयो किटली भारे भूल थे गई मैं भगवान ने क्षमा मागी पन त्यार्थी उंग नती आवि आमने आम बेसी रहो छू ये पची बापु है आका साहेब है अने मादेव भाई है सवर्नी प्रार्थना करी प्रार्थना पूरी थे येटले बापु कहे प्रवासमा पन आपने सांजनी प्रार्थना नक्की करेला समयज करवी जोई है आपने तो आखा दिवस्तनों कारेक्रम पूरो कर्या पची सूता पहला जारे सम्मई मले त्यारे प्रार्थना करिये छी है आखें बराबर न थी आज ती सांजे रोज साथ वागे प्रार्थना कर्वानू राखेशू भले आपने क्या ही पन होई है पची प्रार्थना कर्वा बेसी चता एकवार एक बहने बापूने कर्यू बापू में प्रार्थना कर्वानू छोड़ी दीदू छा बापू नवाई पामी ने कर्यू केम केमें उकर्यू शामाटे बहने निखालस ता थी कर्यू कारण के हुँ मारा दिलने छेतर थी अदी बापु हुँ प्रार्थना रोज करवा बेसती पन मारू मन एमा स्थीर्थ ततू न हतू प्रार्थना करवा बेसू तो मनमा जेते विचारो आव्याज करे एटले मने थायूं के प्रार्थना मा जो इश्वर नू ध्यान धरा तु न होई तो प्रार्थना करवा बेश्वानू ढोंग शामाठे करवा। आथना ने शामाठे छोड़वी जोई है। आवाद साम्दी ने पहला बेन इच्चु जोई गया।